Hello everyone, my name is Anuj Kumar. Welcome to my YouTube channel Instructor Anuj Gymnast. आज मैं आपको बताने वाला हूं Banaras Hindu University department of physical education BPEd cut off के बारे में। आप सब लोग जानते हैं 23 से Physical fitness test start हुआ था, 26 को समाप्त हो गया। इन सारे Physical fitness test के मार्क्स को एक एवरेज में आकलन करते हुए, रिटन के मार्क्स को एक एवरेज में आकलन करते हुए मैंने एक कट ऑफ तैयार की है कि कितने कट ऑफ पर लोगों का एडमिशन हो सकता है, चाहे वो जनरल कैटेगरी का हो, चाहे वो ओबीसी, चाहे वो एसटी, एससी। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिनका Physical fitness test हो चुका है तो वो अपने पोर्टल को खोलते रहें और देखते रहें कि उनका एडमिशन हुआ है या नहीं है, फीस सबमिट का ऑप्शन आ रहा है या नहीं है। तो हम बात करते हैं सबसे पहले जनरल कैटेगरी के मार्क्स पर। माना कि आपके Written में 100 मार्क्स हैं, अगर आपने Physical 205 का किया है तो आपके जो है सिलेक्शन होने के चांसेस कम होंगे।
Audio preview.
अगर मान लो आपने 110 का अगर आपने रिटर्न किया है, अगर आप 220 का Physical करके गए हैं तो आपके चांसेस रहेंगे जनरल कैटेगरी के लिए। जैसे कि आपके सामने ये एक मैंने एक एवरेज आंकड़ा निकाला है कि 315 से लेके 330 के अगर मीट में जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट अगर आते हैं तो उनके एडमिशन होने की संभावना रहती है।
Audio preview.
अगर इससे थोड़ा सा 10-5 नंबर कम भी हो सकता है और 10-5 नंबर ऊपर भी हो सकता है। अब हम बात करते हैं ओबीसी कैंडिडेट। ओबीसी कैंडिडेट की अगर बात करें 280 से लेके 310 के मिड में अगर उनके मार्क्स हैं physical fitness test and written के मिलाकर, तो उनके chances हैं Admission के लिए।
Audio preview.
वो अपना पोर्टल खोलते रहें, देखते रहें। Physical fitness test के जस्ट 4 से 5 दिन बाद अपना पोर्टल जरूर खोलते रहें। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं एससी कैटेगरी के लिए 270 से लेके 300 के अगर मिड में उनके मार्क्स हैं तो उनके चांसेस हैं एडमिशन के लिए। एसटी की अगर बात करते हैं 280 से लेके 260 से लेके 280 के मिड में अगर उनके मार्क्स हैं, उनका भी एडमिशन होने की संभावना है।
Audio preview.
तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि वो अपना पोर्टल समय समय पर खोलते रहें और देखते रहें क्या उनका फ़ीस सबमिट करने का ऑप्शन आ रहा है, जो भी है। तो 4 से 5 दिन बाद अपना पोर्टल खोलते रहें और देखते रहें। Thank you very much.